नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आप सभी को पता है कि मार्च के पहला पार्ट का Current Affairs हमने ऑलरेडी कर लिया है और इस वीडियो में करेंगे मार्च के दूसरे पार्ट का Current Affairs. एक बार सभी लोग जल्दी से आ जाइए। Good morning to all of you, good morning everyone and good morning. एक बार आपको बता दें सबसे पहले तो कि Current Affairs बहुत अच्छे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। आप सभी को पता है कि भाई 40 क्वेश्चन अगर जनरल अवेयरनेस में आते हैं तो इसमें से कम से कम 6 से 7 क्वेश्चन तो मात्र Current Affairs कवर करता है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Current Affairs, हम यहाँ पे लगातार Current Affairs की चीजें आपको यहाँ पे लेकर आ रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे Current Affairs, लेकिन जिन बच्चों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन पे क्लिक कर लीजिएगा और रेडी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। डेली मॉर्निंग की 8 बजे आपको Current Affairs की वीडियोज मिलती हैं। वीडियोज बहुत महत्वपूर्ण होती है और आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो भाई इससे पहले आप सभी को ऑलरेडी बता दें कि अनअकैडमी लेकर आ चुका है फ्री मॉक टेस्ट, जो आपको मॉक टेस्ट 1 है वो 13 दिसंबर को हो चुका है, 19 दिसंबर को हो चुका है और अब की जो आने वाला आपका 26 दिसंबर को आने वाला है। रेलवे से पहले एक बार 26 दिसंबर को 10 बजे मॉक टेस्ट जरूर दीजिएगा, वाकई बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा आपके परीक्षा में काम आने वाला है। तो मार्च का जो पहला Current Affairs था उसमें हमने कुल मिला के 60 क्वेश्चन ऑलरेडी कवर कर दिए थे। अब यहाँ पे बचे हुए 40 क्वेश्चन यानी कि 100 क्वेश्चन आपको हर महीने के मैं Current Affairs करा रहा हूँ। तो बचे हुए 40 क्वेश्चन वो इस वीडियो में कवर करेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और आपके लिए यहाँ पे 40 क्वेश्चन जो है यानी कि 61 से हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, वो स्टार्ट करते हैं। सभी के सभी तैयार हो जाएगा, कमेंट बॉक्स में रेडी कमेंट करिएगा, लेकिन शेयर करना मत भूलिएगा, जबरदस्त तरीके से शेयर कर दीजिएगा। तो भैया आप सभी के लिए आज का इकसठवां कमेंट, इकसठवां Current Affairs आप सभी के पास आ चुका है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। क्या कहता है जरा ध्यान से समझिएगा। कौन सा ऐसा देश है जो अब बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करने वाला है? हर क्वेश्चन के लिए आपको 5 सेकंड का समय दिया जाएगा। समय में आपको क्वेश्चन का आंसर सही करना है और बताना है क्या होगा यहाँ पे सही आंसर। देखो भैया इस बार कौन करने वाला है? इस बार फिलीपींस करने वाला है। पहले कौन करने वाला था? पहले चाइना करने वाला था। चाइना के वो भी कहां पे? वुहान में होने वाला था। तो भैया उसको रद्द किया गया, किसी तरीके से कहा गया भैया दूर ही रहो और आपका जो बैडमिंटन चैंपियनशिप 2020 होगा वो मेजबानी कौन करेगा? फिलीपींस करेगा। और कहां पे होगा? फिलीपींस की राजधानी क्या है? मनीला है। तो मनीला पे यह चीज मनाया जाएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपकी परीक्षाओं के लिए जो पेपर्स में आपके पूछा जाएगा। तो मैं थोड़ा सा साइड रहूंगा और आपको हर चीज समझाते रहूंगा क्या है क्या नहीं, आप हर चीज डिटेल में यहाँ पे समझते रहिएगा और आपको सारी वीडियो तो आपको यहाँ पे समय पे मिलते रहेंगी। अगला क्वेश्चन आते हैं, भारतीय महिला टीम की किस खिलाड़ी ने क्रिकेट विश्व कप फाइनल खेलने की, आ, खेलने वाली पहली युवा खिलाड़ी बनी है? जल्दी से बता दीजिए। अच्छा, बासठवां क्वेश्चन आप सभी के पास है कि चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जाएगा? यह आपका बासठवां क्वेश्चन है। तो आयुर्वेद महोत्सव की बात कर रहा है। आप सभी को पता होना कि जो आयुर्वेद महोत्सव है वो कहाँ पे किया जाएगा? वो कोच्चि में किया जाएगा। कोच्चि कहाँ पे है? केरल में। और ये 5 दिन का जो है महोत्सव आयोजित किया गया था। ये मई की बात आपको पता है, मार्च में ये Current Affairs है, यानी कि ये 16 से लेके 20 मई तक आयोजित किया गया था। कहाँ पे? केरल के कोच्चि शहर में। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
अगला Current Affairs आता है, विश्व की सबसे युवा खिलाड़ी कौन बनी है? कौन भारतीय खिलाड़ी ने क्रिकेट विश्व कप में सबसे युवा खिलाड़ी बनी है? कौन है भाई, जरा जल्दी से बता दीजिए। जो भारतीय महिला टीम की है और ये क्रिकेट विश्व कप फाइनल खेल रही है, सबसे युवा खिलाड़ी, इनका क्या नाम है? और हाल ही में बहुत चर्चा में भी रही थी, क्योंकि आपको पता है ये कितना रन कुल बनाई थी। हाँ बहुत बढ़िया, जिन्होंने 75 रनों की बहुत ही शानदार पारी खेली थी। बहुत अच्छा सभी के कमेंट आ रहे हैं। तो Shafali Verma is the right answer of the question. सबसे युवा खिलाड़ी जो कि फाइनल खेली है भारतीय महिला टीम की तरफ से विश्व कप का। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं गाइस, देखते हैं अगला क्वेश्चन आपके पास क्या कहता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? एक बहुत सिंपल क्वेश्चन, हर बच्चा कमेंट करिएगा। हर क्वेश्चन के लिए पांच सेकंड का समय is more than enough, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हाँ, तो अंतर्राष्ट्रीय जो महिला दिवस है वो हर साल मनाया जाता है 8 मार्च को, यानी ऑप्शन नंबर डी 8 मार्च यहाँ पे इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन। एक क्वेश्चन आप सभी के पास आ चुका है जो कि एम्बेसडर, एम्बेसडर से रिलेटेड है, क्योंकि आपको पता है हर एग्जाम में अगर बात करोगे तो एम्बेसडर से क्वेश्चन जरूर आते हैं और जो कंपनियां होती हैं वो बहुत सारे लोगों को अपना एम्बेसडर बनाती हैं। तो यहाँ पे पूछा गया कि पूमा की ब्रांड एम्बेसडर कौन है। अभिनेत्री की बात कर रहे हैं, इन सभी में से कौन सी ऐसी बॉलीवुड अभिनेत्री है जो आपकी प्यूमा, पूमा एक कंपनी आप सभी को पता है जो कि, स्पोर्ट्स से रिलेटेड सारी की सारी चीजें बनाती है। तो पूमा की जो ब्रांड एम्बेसडर है वो करीना कपूर है। अब समझना, आपने देखा होगा कि पूमा का जो प्रचार है विराट कोहली भी करते हैं और पूमा का प्रचार बहुत सारे आपके खिलाड़ी भी करते रहते हैं, लेकिन करीना कपूर का वर्क क्या है? जो स्टूडियो कलेक्शन है वो सारे के सारे प्रचार करना जो वर्क है वो मिस्टर करीना कपूर का है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है जो पेपर में पूछा जा सकता है। एक क्वेश्चन पूछा गया आप सभी से, क्या मार्च की बात यहां पे कर रहा है, आपसे पूछा गया ये बता दो विश्व बौद्धिक संपदा संगठन के महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? क्या कहता भैया, बौद्धिक संपदा संगठन के महानिदेशक के रूप में किसे चुना गया है? एक बहुत ही ईजीएस्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए, एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन आपके लिए भाई, बहुत अच्छे, सभी को पता होगा Lee Hsien Loong is the right answer of the question. इनको क्या चुना गया? विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का महानिदेशक चुना गया। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आ चुका है, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर कितने महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार जो है उससे सम्मानित किया है? कब? आप सभी को पता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, अभी हमने यही तो क्वेश्चन कवर किया था। कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है। इस दिन क्या हुआ था? इस बार जो मार्च में मनाया गया था 2020 वाला, इसमें भारतीय जो राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद, इन्होंने क्या किया था? 15 जो है महिलाओं को नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया था। उनके, हाँ, उनके बेहतरीन काम को, उनकी शक्ति को लेकर, उनके जो साहस को लेकर इन्होंने है 15 महिलाओं को यहाँ पे सम्मानित किया था। बहुत बढ़िया, बेहतरीन कार्य करने वाली थी 15 महिलाएं। अगला क्वेश्चन मेरे दोस्तों क्या कहता है, जरा पढ़िएगा। हिंद महासागर आयोग के पांचवें पर्यवेक्षक कौन है? मतलब ऐसा देश जिसको एक बार और सौंप दिया गया भैया तुम भी हिंद महासागर का क्या कर सकते हो, ऑब्जर्वर बन सकते हो, तुम भी जो इंडियन ओशन है उसकी ऑब्जर्वर बन सकते हो। कौन सा देश है? हाँ तो देश प्रेमियों हम सभी का क्वेश्चन आ चुका है, कौन सा ऐसा देश है जो पांचवा पर्यवेक्षक बन चुका है? तो Bharat is the right answer of question. Bharat यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, भारत जो है वो पांचवा पर्यवेक्षक बन चुका है। अच्छा, अब आपके पास बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से उठ सकते हैं, जैसे कि इससे पहले के चार कौन-कौन से, वो भी आपसे पूछा सकता है कि इससे पहले के चार कौन-कौन से। तो यूरोपीय जो देश हैं वो आपको पता है इसमें कई सारे शामिल भी हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग चलते भी हैं, देखते हैं क्या कहता है भाई। इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के समावेशी इंटरनेट सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा रैंक मिला हुआ है? इसमें बात किया गया, इंडेक्स के क्वेश्चन तो बहुत पूछे जाते हैं भाई, कहना ही नहीं है। इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के समावेशी इंटरनेट सूचकांक, इसमें जो भारत को रैंक मिला है वो कुल मिला के मिला है छियालीसवां। और आपको पता होना चाहिए इसमें 100 देश जो होते हैं वो भाग लेते हैं, जिसमें भारत की रैंकिंग है 46। अगर आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जाए भैया ये बता दो कि टॉप पर कौन रहा है, तो टॉप पर रहने वाला है स्वीडन। तो Sweden is the right answer of question. अगर आपसे टॉप पर रहने की बात पूछेगा तो भैया आप क्या बोल दोगे, स्वीडन बोल दोगे। लो एक किताब के बारे में क्वेश्चन आएगा, क्योंकि किताब से तो हर बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्या कहता है किताब? किताब कहता है the comic book the adventures of the daredevil democrat. ये किताब किसके जीवन पे आधारित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बताइए भाई जल्दी से क्या होगा। हम्म the adventures of the daredevil democrat. देखो आप सभी को पता होना चाहिए ये जो किताब है ये मिस्टर बीजू पटनायक जी के जीवन पर आधारित आधारित है। अब यहां से क्या-क्या क्वेश्चन पेपर में आ सकते हैं। सबसे पहला तो आपसे ये पूछेगा यार बीजू पटनायक जी हैं कौन, तो आपको पता होगा जो उड़ीसा के मुख्यमंत्री उनका नाम है नवीन पटनायक, और नवीन पटनायक जी के पिताजी हैं बीजू पटनायक। अब बीजू पटनायक जी के ऊपर किताब एक लिखी गई थी जिनके ऊपर जिनके में यह बताया गया कि बीजू पटनायक ने अपने जीवन में पॉलिटिक्स के अलावा और भी कई सारी चीजें जो करी हैं उन सभी को एक कार्य के रूप में एक पूरी किताब में सौंप दिया गया है, जिसका उद्घाटन मिस्टर नवीन पटनायक जी ने किया था, जो कि उड़ीसा के मुख्यमंत्री भी हैं। तो आपको यह भी बात यहाँ पे याद कर रखनी है। नेक्स्ट पे आते हैं गाइस, देखते हैं क्या कहता है। किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी ने पहला बीबीसी इंडिया, बीबीसी का नाम आप लोगों ने सुना होगा, बहुत बढ़िया, sports women of the year का अवार्ड जीता है। ऐसी कौन सी भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्होंने ये अवार्ड जीता है? पहला अवार्ड इन्होंने जीता है sports women of the year. जरा जल्दी से कमेंट बॉक्स करके बता दो भाई, किसी के कमेंट रुकने नहीं चाहिए। बहुत अच्छा, तो बात करेंगे यहाँ पे सही आंसर की, तो PV Sindhu is the right answer of the question. PV Sindhu यहाँ पे बिल्कुल सही और बिल्कुल खतरनाक, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन हो जाएगा। देखते हैं क्या कहता है भाई। अगला क्वेश्चन कहता है आप सभी से, जो पोषण अभियान कार्यक्रम है इसमें भाग लेने वालों की संख्या के मामले में कौन सा ऐसा राज्य है जहां से सबसे ज्यादा पोषण अभियान महिलाओं में जो कार्यक्रम है उसमें महिलाओं ने भाग लिया था, ऐसा कौन सा जगह है, ऐसा कौन सा राज्य है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है।
देखो, जहाँ राज्य में पोषण की कमी होगी वहाँ पे ये बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, है ना। आपको पता है केरल में यार सब कुछ है, कर्नाटक में, आंध्र प्रदेश में बहुत बढ़िया सब कुछ चल रहा है, तमिलनाडु में भी बहुत अच्छा है, लेकिन हमको याद करने के तरीके पता होना चाहिए। तमिलनाडु से हम याद कर सकते हैं यहाँ से कि तमिलनाडु में जो पोषण है वो काफ़ी वहाँ पे कह सकते हैं कि कम है। जैसे वहाँ पर जितने भी बच्चे हैं, वहाँ पर जितने भी युवा हैं, जितने भी गर्भवती महिलाएँ हैं, और इन सभी को क्या होता है कि पोषण की कमी के लिए इसकी वजह से यहाँ पे लोगों ने भाग लिया है बढ़ चढ़कर वहाँ पे पोषण अभियान जो कार्यक्रम चलाया गया था उसमें। अरे चले अगले क्वेश्चन भैया, आ जाते जरा अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्या होगा सही आंसर आप सभी के लिए। तिहत्तरवां क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने महिला क्रिकेट के प्रचार के लिए कौन सा अभियान शुरू किया है? अरे हाँ या ना, जरा जल्दी से बता दीजिए। महिला क्रिकेट देखिए इसके लिए, क्योंकि आपको पता है पुरुष क्रिकेट बहुत फेमस है, तो अगर उसका 10% भी महिलाओं के ऊपर ध्यान दिया जाए, यानी महिलाओं क्रिकेट को देखा जाए, तो महिलाओं क्रिकेट का भी बहुत अच्छा प्रोग्रेशन हो सकता है। तो महिलाओं क्रिकेट को थोड़ा सा बढ़ावा देने के लिए एक अभियान शुरू किया है किसने? अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी आईसीसी ने, जिसका नाम है जिस अभियान का hundred percent cricket is the right answer of this question. बिल्कुल सही है, मतलब कि पूरी तरीके से 100% क्रिकेट है, चाहे तुम पुरुष का देखो चाहे तुम महिलाओं का देखो, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पर चलते हैं अपन लोग, देखते हैं क्या कहता है आज का चौहत्तरवां क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन के ऊपर क्या आता है। ये बताओ भैया 2020 का जो महिला टी ट्वेंटी विश्व कप होने वाला है ना, ये कौन सा देश कर रहा है? जरा जल्दी से बता दीजिए। 2020 वाला जो हो रहा है, जो महिला तो टी ट्वेंटी कप हो रहा है, कहाँ पे होने वाला है? बहुत अच्छा, ध्यान रखिएगा। तो 2022 का, 22 का, सॉरी 20 का नहीं 22 का होगा। तो जो महिला टी ट्वेंटी कप होने वाला है ये साउथ अफ्रीका में होने वाला है। तो South Africa is the right answer of this question, बिल्कुल सही और जबरदस्त आंसर हो जाएंगे। अच्छे क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सबके सब बहुत महत्वपूर्ण है। देखो आप लोग को मैं रिकॉर्डिंग वीडियोज भी इसलिए दे रहा हूं ताकि आपका समय वेस्ट ना हो। अभी मैं जैसे अगर मानो यही वीडियो लाइव करता तो मैं कहता ये बताओ भैया इनका नाम लेता, उनका नाम लेता, इनका नाम लेता, तो इसमें आपका समय वेस्ट होता। और आपको पता है पेपर एकदम सर पे आ चुका और अभी आपको समय नहीं वेस्ट करना, आपको कम समय में ज़्यादा चीज़ें पढ़नी है और हमें भी कम समय में ज़्यादा चीज़ें कवर करनी है। लाइव में क्या होता है, एक चैप्टर कवर करने में हमें 2 से 3 घंटे तक लग जाते हैं, लेकिन अगर वही चीज़ मैं रिकॉर्डिंग करता हूं, मैं किसी से बात नहीं करूंगा, मैं सिर्फ रिकॉर्डिंग करूंगा, मैं सिर्फ क्वेश्चन के ऊपर ध्यान दूंगा, तो एक चैप्टर एक घंटे में कवर हो जाता है। तो ये आपके लिए बहुत बढ़िया है। लेकिन देखो आपको पता है लाइव में बच्चे ज़्यादा जुड़ते हैं। हम लोग को लाइव करने का जो मेन रीजन होता है वो यही होता है कि बच्चा आराम से चीज़ों को पूछ सकेगा, सब चीज़ समझ सकेगा, वीडियो पे बच्चे ज़्यादा जुड़ेंगे। लेकिन ये चीज़ आप अपने आप कर सकते हो। अगर आपने वीडियो को शेयर कर रखा तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि हाँ भाई अच्छा बच्चे जुड़ रहा है। आपने वीडियो को देखा, अरे वीडियो 8 बजे डेली आती है Current Affairs की, तो आप वीडियो को शेयर करना शुरुआत करो, जितना हो पाए उतना शेयर करो, जितना हो पाए उतना शेयर करा करो वीडियो को, ताकि हमें फिर से लाइव आने की जरूरत ना पड़े और आपको कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाए मेरे भाई। नेक्स्ट पर चलते हैं, देखते हैं आज का पचहत्तरवां क्वेश्चन आप सभी के सामने क्या कहता है। केंद्र सरकार ने महिलाओं को आजीविका, आजीविका कमाने के लिए, उसमें समर्थन देने के लिए किस वर्ष तक 75 लाख रुपए स्वयं सहायता समूह बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया है?
मतलब उन्होंने क्या किया है, 75 लाख रुपए का स्वयं सहायता एक समूह बनाने का निर्धारित कर दिया। केंद्र सरकार ने ऐसा काम किया ताकि महिलाएं जो है अपने ऊपर जो है डिपेंडेंट हो सके और वो बहुत अच्छा जो है रोजगार लोगों को भी देख सके। इसके लिए 2022 तक के सारे काम उन्होंने कहे। देखो आपको एक चीज ये भी ध्यान देना चाहिए कि ये सरकार जो ये ने बहुत सारी चीजें 2022 तक की टॉल के ताल के रखी हुई है, है ना, कि 2022 में करेंगे, 2022 में करेंगे। जैसे कि आपको पता है जो संसद भवन है उसका भी उद्घाटन कब होगा, 2022 में होगा, ये भी बात आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आ जाते हैं, Hockey India player of the year किसे दिया गया? बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन, बहुत ही शानदार क्वेश्चन, कमेंट नहीं रुकने चाहिए और भाई सबके सब जल्दी से शेयर कर देना। तो hockey player of the India किसको दिया गया भैया? बहुत अच्छा, Rani Rampal is the right answer of the question, option number A यहाँ पे बिल्कुल सही और जबरदस्त क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यार आपको पता है इस बार अंतर्राष्ट्रीय जो महिला दिवस मनाया गया था, अभी कहोगे सर जी कब मनाया गया, तो हमने कहा भैया अभी तो बताए थे कब मनाया गया था, 8 मार्च को मनाया गया था। तो जो 2020 वाला मनाया गया था ना, मुझे कौन बता सकता कि इसकी थीम क्या थी? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की थीम क्या थी, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। हाँ, तो जो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है इस बार का जो मनाया गया इसका थीम था ऑप्शन नंबर ए, यानी I am generation equality, ये रियलाइजिंग वुमेन्स राइट्स, मतलब आपको ये रियलाइज कराना है वुमेन्स के क्या अधिकार हैं। I am generation equality मतलब मैं एक हिसाब से इक्वलिटी में रहना चाहूंगी, ये रियलाइज होना चाहिए कि महिलाओं के क्या अधिकार हैं। नेक्स्ट पे आते गाइस, देखते हैं अठहत्तरवां क्वेश्चन आपसे क्या कहता है। आपको पता है अर्धसैनिक बल का महानिदेशक चुना किया है एस एस देसवाल को। ये क्वेश्चन पुराना हो चुका क्योंकि अभी जो है वो बीएसएफ के महानिदेशक जो है वो चेंज ऑलरेडी हो चुके हैं, इसलिए मैं आपको ये क्वेश्चन नहीं करा रहा हूं क्योंकि ये क्वेश्चन ऑलरेडी पुराना हो चुका है। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2020 का मुख्य आयोजन कहां पर करा गया था इस बार? आपको पता है जो योग दिवस है वो हर साल मनाया जाता है और बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन है। कब मनाया जाता है भाई योग दिवस? हर साल 21 जून को मनाया जाता है। तो मार्च में ये चीज फाइनल हो गई थी कि इस बार का जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है वो लेह में मनाया जाएगा। तो Leh is the right answer of the question, यानी ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। अच्छा, एक उत्सव है जिसका नाम है फगली। आपको पता है कि हर राज्य के अपने कुछ एक स्पेशल चीजें होती हैं, एक स्पेशल ट्रेडिशन होता है, और कई सारे ऐसे राज्य हैं जिनको तो उसी ट्रेडिशन के हिसाब से, उनके उसी भाषा के हिसाब से उनको एक अलग राज्य बना दिया गया, मतलब भाषाओं के हिसाब से भी राज्य बनाया गया। ये बात आपको पता होनी चाहिए जो कि संविधान में लिखी हुई है। तो फगली एक उत्सव है जो कि किस राज्य में मनाया जाता है और हाल ही में इस उत्सव को मनाया गया है। फगली मनाया जाता है कि बुराई पे अच्छाई की जीत, जैसे कि आप दिवाली मनाते हो उसी तरीके से फगली भी होता है। तो Himachal Pradesh is the right answer of the question, Himachal Pradesh यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगी। देखो किताबों के बारे में हर बार क्वेश्चन आते हैं और आपको अगला जो क्वेश्चन देखने को मिलने वाला वो किताबों के बारे में ही देखने को मिलने वाला। कहता है the twelfth commandment of being a woman, ये किताब किसने लिखा है? क्या कहता है? बहुत बेहतरीन सा किताब है, बहुत बेहतरीन राइटर, राइटर भी है इनकी। देखते हैं क्या कहता है फिर से, the twelfth commandment of being a woman, इस किताब को किसने लिखा है?
बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। हाँ तो आपको पता है इस किताब को किसने लिखा है? इस किताब को लिखा है ताहिरा कश्यप ने। Tahira Kashyap is the right answer of the question, बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। और ताहिरा कश्यप ने अभी तक इस पूरे 2020 साल में लॉकडाउन में बैठे घर पे कुल मिला के चार किताबें लिख डाली हैं और ये उनकी चौथी किताब है जो आपके सामने मैं यहाँ पे रख रहा हूँ। लो भैया, आप सभी का क्वेश्चन आ चुका है। अरे क्या कहता है क्वेश्चन? निद्रा दिवस कब मनाया था? 2020 का कब मनाया जा रहा है? हाँ, निद्रा दिवस मतलब सो खाली दिन भर, उस दिन और कोई काम धंधा नहीं करना है। तो इस बार का यानी 2020 का अगर मैं निद्रा दिवस के बारे में बात करूंगा तो कब मनाया जाएगा? देखो इस क्वेश्चन की क्या खासियत है, आखिर मैंने ये क्वेश्चन आपके सामने क्यों रखा? इसलिए रखा क्योंकि निद्रा दिवस ऐसा कोई फिक्स नहीं कि इसी दिन मनाया जाएगा। आपको याद रखना है 21 मार्च से पहला शुक्रवार, 21 मार्च को चाहे जो भी दिन पड़े चलो ठीक है, उससे पहला जो भी शुक्रवार होता है उसी को निद्रा दिवस मनाया जाता है। और इस बार का जो निद्रा दिवस मनाया जाएगा वो कब मनाया जाएगा भैया? हाँ, कब मनाया गया? तो 2020 वाला याद रखना 14 आपका कितना मनाया गया था, इसमें तो अच्छा आंसर नहीं दे रखा, तो याद रखना जो विश्व निद्रा दिवस है ये आपके लिए मनाया गया है 21 मार्च से जो पहला वाला आएगा उसमें मनाया गया, कोई इस बार का फिक्स शायद नहीं होगा, मुझे लगा इसी वजह से आंसर नहीं दिया है। तो 21 मार्च को पहले तो आप लोग ये देख लो, चलो ये एक, आपको यहाँ भी ये भी क्वेश्चन एक हो जाएगा क्या कि भैया ये बताओ 21 मार्च 2020 को कौन सा दिन था, आपको कमेंट करके बताना है। और इससे पहला वाला जो आपका फ्राइडे होगा वो कौन सा दिन होगा, ये भी बात आप कमेंट करके बता देना, है ना। ये चीजें आप कमेंट करके बता देना कि क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट पे चलते हैं, देखते हैं क्या कहता है भाई। ये बताओ जरा जल्दी से, सीएसआर इनिशिएटिव फेसबुक ने शुरू किया है, अरे भैया ये बता दो भाई किस नाम से शुरू किया है भारत में, तो जरा जल्दी से कमेंट कर दीजिए क्या होगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा अब समझते ये है क्या, तो ये याद रखना कि जो फेसबुक ने शुरू किया है ये प्रगति के नाम से शुरू किया है। एक्चुअल में जो ये सीएसआर का मतलब होता है कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। क्या होता है? कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी मतलब कि यहाँ पे ये होता है जितने भी गैर लाभकारी इकाइयां हैं, मतलब कि जो इकाइयों से प्रॉफिट नहीं हो रहा है उनको चीजें सिखाना कि किस तरीके से आप प्रॉफिट कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते, क्या कर सकते हो, वो सब कुछ। अब भैया ये चीज करने में गूगल कैसे पीछे हो जाएगा? ये लिखा हुआ गूगल, क्या लिखा हुआ भैया मेरे? गूगल लिखा हुआ। ये क्या लिखा हुआ? गूगल लिखा हुआ। तो गूगल ने क्या किया, गूगल ने महिलाओं के लिए एक पूरा का पूरा कार्यक्रम स्टार्ट कर दिया था कि महिलाओं का विकास हो सके, और महिला विकास कौशल विकास जो है कार्यक्रम गूगल ने शुरू कर दिया है। इस कार्यक्रम का गूगल ने भी एक नाम दिया, जैसे उन्होंने नाम दिया था प्रगति ना फेसबुक वाले ने, उसी तरीके से गूगल है उसने भी एक नाम दिया जिसका नाम दे दिया क्या, डीजी पिवाट, यानी option number A is the right answer of the question. बिल्कुल यहाँ पे सही और जबरदस्त आंसर हो जाएगा। तो गाइस चलते हैं आज के अपने पचासवीं क्वेश्चन पे, देखते हैं क्या कहता है आप सभी के सामने ये पचासवीं क्वेश्चन। किस फुटबॉल क्लब में आई लीग 2019-20 का खिताब जीता है? देखो वैसे तो ये क्वेश्चन आपके पेपर में नहीं आने वाला क्योंकि आपको पता 2019 से क्वेश्चन, लेकिन आपको बताना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि सीपीओ में 2019 से क्वेश्चन आए हुए थे। तो याद कर लीजिए मोहन बागान एफसी जो है यानी फुटबॉल लीग या फिर फुटबॉल क्लब बोल सकते हैं, इन्होंने आई लीग होता है जो 2019-20 का ये टाइटल उन्होंने जीता हुआ है। अगले क्वेश्चन पे आते जरा देख लेते हैं भैया क्या कहता है। विंग्स इंडिया 2020 का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा? विंग्स इंडिया, अब कहोगे सर जी विंग्स इंडिया क्या है? तो विंग्स इंडिया जो है ये भारतीय के जो भारत का एक मंत्रालय है, जो कि आपको पता नागरिक विमानन मंत्रालय, इन्होंने विंग्स इंडिया स्टार्ट करा था। और जो विंग्स इंडिया है ये इस बार का जो मनाया जाएगा वो कहाँ पे होगा? हैदराबाद में मनाया जाएगा। बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर होगा। एक हिसाब से एक बिजनेस प्रदर्शनी है, है ना, बताना कि ये है वो है वगैरह वगैरह, बिजनेस प्रदर्शनी तो कहाँ पे किया जाएगा? हैदराबाद में किया जाएगा। अच्छा, आपको पता कोरोना आ गया तो इसकी वजह से क्या हो गया, फेस मास्क बहुत जरूरी हो गया, सैनिटाइजर बहुत जरूरी हो गया, तो इनको एक आवश्यक वस्तुओं के रूप में घोषित कर दिया गया है। किसमें? भारत के सरकार के अधिनियम में। तो ये कौन सा अधिनियम है जिसमें इनको आवश्यक वस्तु के हिसाब से भैया ये बहुत जरूरी हो गई है? क्या क्या? एक तो हैंड सैनिटाइजर, एक तो आपका फेस मास्क। कौन सा अधिनियम है? हाँ, तो आवश्यक वस्तु अधिनियम, यानी कि कौन कौन सी चीजें आवश्यक है उसके कंप्लीट लिस्ट में आवश्यक वस्तु अधिनियम 1955 में यह भी जोड़ दिया गया है कि एक तो हैंड सैनिटाइजर भी जरूरी है और मास्क भी जरूरी है। अगले क्वेश्चन पे जरा चलते हैं एक और किताब के बारे में। कहता है Masiha Modi a tale of great expectation in the is, यही क्वेश्चन है, मतलब Masiha Modi a tale of great expectation, ये किताब किसने लिखी है, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये भी, बहुत सिंपल है, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है और आपको पता होना चाहिए कि ये किताब जो लिखी हुई है वो है सही आंसर आप सभी के लिए ऑप्शन नंबर सी, यानी कि Tavleen is the right answer of this question. Masiha Modi a tale of great expectation is the right answer of the question, Tavleen. Next पे आ जाओ भाई। राष्ट्रीय अपराध ब्यूरो ने 12 मार्च 2020 को अपना पूरा का पूरा स्थापना दिवस मनाया और हर साल 12 मार्च 2020 को जो अपराध ब्यूरो है, जो क्राइम ब्यूरो अपना स्थापना दिवस मनाता है। लेकिन इस बार जो मनाया गया है 2020 में, ये कौन से नंबर का स्थापना दिवस है, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया, जरा जल्दी से बता दो भैया। बिल्कुल जबरदस्त, तो कौन से नंबर का है? पैंतीसवां। मुझे एक चीज और कमेंट करके बताना सबके सब कि भाई इस बार तो पैंतीसवां मनाया गया, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि अगर पैंतीसवां 2020 में मनाया गया है तो भाई कब स्थापना हुई थी किसकी, आप सभी को नेशनल क्राइम ब्यूरो की स्थापना कब हुई थी, ये कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं अपन लोग, देखते हैं क्या कहता है भाई। किस टीम ने 2020 रणजी ट्रॉफी का खिताब जीत लिया? हाँ, 2020 का रणजी ट्रॉफी इन्होंने जीता है। अरे कौन सी टीम है भैया, जरा जल्दी से बता दो, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पेपर में आने के 100% चांसेस है इस क्वेश्चन के। तो कौन सी टीम ने जीत लिया? तो Saurashtra is the right answer of question. Saurashtra ने रणजी ट्रॉफी 2020 का खिताब किसके हाथ में गया था? सौराष्ट्र के हाथ में गया था। बताओ उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? लेकिन ये वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे है, ना कि आपका इंटरनेशनल नहीं, नेशनल भी नहीं, वर्ल्ड कंज्यूमर बोले तो इंटरनेशनल कह सकते हैं। तो भाई याद रखिएगा 15 मार्च को इंटरनेशनल कंज्यूमर राइट्स डे मनाया जाता है। आपका ऑप्शन नंबर डी 15 March is the right answer of the question, बिल्कुल यहाँ पे सही और बिल्कुल जबरदस्त आंसर हो जाएगा। क्या सभी को बात बिल्कुल क्लियर है? चलते हैं आज के बावने क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं, क्या कहता है आज का बावना क्वेश्चन।
देखो आईडीएफसी फ़र्स्ट के बैंक ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। आप सभी को पता है हर बैंकों के कुछ ना कुछ ब्रांड एम्बेसडर होते हैं, तो आईडीएफसी फ़र्स्ट के बैंक के भी ब्रांड एम्बेसडर है। अभी ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया, ये क्वेश्चन आप सभी से पूछा गया। एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन, बहुत ही ईजी क्वेश्चन। भैया जरा जल्दी से बता दो, आईडीएफसी फ़र्स्ट बैंक के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? हाँ बहुत अच्छा, बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे हो। तो Amitabh Bachchan is the right answer of question. इनको आईडीएफसी फ़र्स्ट का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया गया। देखो अब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत सारी चीज़ों के ब्रांड एम्बेसडर, जैसे अमिताभ बच्चन साहब भी बहुत सारी चीज़ों के ब्रांड एम्बेसडर है। बहुत सारे सरकारी जो योजनाएँ आती हैं उनके भी ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन को ही बनाया जाता है, क्योंकि ये पुराने लोगों से जुड़े हुए हैं, तो पुराने लोग इनकी बात मानते हैं, इसी वजह से इन्हें बनाया जाता है। Option number C the right answer question, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ये बता दो, कौशल सतरंग योजना किस राज्य ने शुरू करी है? सतरंग योजना नाम है, यानी शानदार सा नाम है, शानदार सा काम होगा। जरा जल्दी से बता दो भैया। हाँ तो सतरंग है भाई, सतरंगी कौन होता है? युवा ही तो होगा सतरंगी ना। और युवाओं के बारे में सोचने वाला कौन है? आप सभी को पता होगा यहाँ पे Punjab is the right answer of question. तो पंजाब ने कौशल शतरंज योजना जो है वो शुरुआत करी है, जिसमें क्या किया जाएगा, युवाओं को आपको क्या दिया जाएगा? हाँ उनको दिया जाएगा इंटर्नशिप। भैया तुम जाओ यहाँ ये काम करो, वहाँ ये काम करो, उन्हें फ्री में भी काम कराया जाएगा ताकि वो चीज़ें सीख पाए। यार ये क्वेश्चन ये कहता है आप सभी से, जो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को राज्यसभा का सदस्य बनाया है? और आपको पता है कि राज्यसभा का सदस्य कोई ऐसे ही नहीं बन सकता, ये राष्ट्रपति के पास पावर होती है कि वो इस पावर का यूज कर सकता है और राज्य राज्यसभा का सदस्य वो उसे बना सकता है। राष्ट्रपति के पास पावर होती है और आपको ये भी पता होना चाहिए वो कितने सदस्यों को ऐड कर सकता है। तो पूर्व मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, भारत के सीजीआई रह चुके हैं, जिनका नाम है रंजन गोगोई साहब, इनको ये बनाया गया है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सिंपल सा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, आज का पंचानवा क्वेश्चन। कौन सा देश सभी वित्तीय बाजारों को निलंबित करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया? मतलब उन्होंने सब का सब फाइनेंशियल मार्केट को सस्पेंड कर दिया, बंद कर दिया, इसको निलंबित कर दिया। कौन सा देश है ये? हाँ, और 17 मार्च को अनिश्चित काल के लिए, मतलब कोई फिक्स नहीं था, इन्होंने सारे मुद्रा, सारे बॉन्ड, सब कुछ बंद कर दिया। और ये कौन सा देश है? तो ये फिलीपींस है। और आपको पता है फिलीपींस में ही बैडमिंटन वाला कार्यक्रम होने वाला है फिलीपींस के मनीला में। अरे सबको बात पता है कि नहीं पता? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, देखते हैं अपन लोग क्या कहता है भाई। लो एक और किताब आपके सामने मार दिया, आप बायोग्राफी ऑफ मनोहर पर्रिकर जी का, है ना, ये किसने लिखी है? एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी लाइफ। आपको पता है मनोहर पर्रिकर जी बीजेपी के नेता तो थे और बहुत बेहतरीन नेता थे, इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम करे, बहुत बेहतरीन बेहतरीन काम करे। इनकी एक्सीडेंट भी हुआ था और इनका हालत भी बहुत स्थिति खराब था। एक्सीडेंट की वजह से इन्हें कुछ नहीं खास फर्क तो नहीं पड़ा था, लेकिन इनकी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई थी, एज भी हो चुकी थी, तो मनोहर पर्रिकर जी का निधन हो चुका था। तो आपको सभी को पता है ये भारत के रक्षा मंत्री भी रह चुके हैं और भारत के यहाँ पर ये हाँ वित्त मंत्री भी थे। और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो आपको मनोहर पर्रिकर जी के ऊपर जो किताब है ये लिखी है सदगुरु पाटिल जी ने। किसने लिखी है? सदगुरु पाटिल, यानी option number A the right answer of question, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
यह राष्ट्रीय बायोफ्यूल पॉलिसी लागू करने का पहला राज्य कौन बन गया जिसने राष्ट्रीय बायोफ्यूल जो पॉलिसी है वो लागू कर दी है? इन सभी ऑप्शन में से क्या होगा सही क्वेश्चन का आंसर, जरा जल्दी से बताइए। हाँ, तो राष्ट्रीय बायोफ्यूल जो पॉलिसी है वो लॉन्च करने वाला जो पहला राज्य बना हुआ है उस राज्य का नाम है राजस्थान। राजस्थान ने यह काम शुरू किया है। Rajasthan is the right answer of the question, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। गूगल क्लाउड इंडिया का नया महानिदेशक कौन बने हुए हैं? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है, जरा जल्दी से बता दो। हमने ये नहीं पूछा गूगल के सीईओ कौन है, हमने कहा गूगल क्लाउड इंडिया के महानिदेशक कौन है। हाँ, तो याद रखिएगा जो गूगल क्लाउड इंडिया के महानिदेशक है उनका नाम है Karan Bajwa. Option number A is the right answer of the question. क्या बात सभी के समझ में आ गया? चलो एक और किताब पूछा जाए, क्या जनता तैयार हो? आ जाओ बताओ भाई। माई इनकाउंटर्स इन पार्लियामेंट ये किताब को किसने लिखा है भाई बताओ जल्दी से। हाँ, अब लोग कह रहे हैं यार ये किसी किताब हो गई, क्या कहता है माई इनकाउंटर्स इन पार्लियामेंट, ये किताब को लिखा है किसने? भालचंद्र मुंगेकर। क्या नाम है भैया इनका? भालचंद्र मुंगेकर। अब कहोगे सर जी ये किताब है क्या और भालचंद्र मुंगेकर जी क्या है? तो आपको पता होना चाहिए जो भालचंद्र मुंगेकर जी हैं ये भारत के अर्थशास्त्री भी हैं थे और राज्यसभा के सदस्य भी थे। ये ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बेहतरीन सा क्वेश्चन है। अब कहोगे इस किताब को लॉन्च किसने किया था? तो हामिद अंसारी साहब ने उस टाइम पे लॉन्च किया था। जरा जल्दी से आ जाते हैं। अच्छा, आप लोग रेलवे की तैयारी करने वाले हो तो रेलवे से एक क्वेश्चन तो जनता बनता ही बनता है, है कि नहीं बनता? तो रेलवे ने किस वर्ष तक सभी ब्रॉड गेज मार्गों का विद्युतीकरण करने का लर्निंग वो कर लिया भाई बन ना जाएगा, यानी कि पूरा इलेक्ट्रीफाई कर देंगे, कितने भी ब्रॉड गेज हैं सबको इलेक्ट्रीफाई कर देंगे। 2022 सोच रहे हो क्या? ऑप्शन में तो है ही नहीं, एक साल और बढ़ा लो, 2023 कर दो, क्योंकि बहुत मुश्किल काम है ये। तो ये कब का बात है? ये 2023 is the right answer of question. 2023 यहाँ पे क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो भैया कैसा लगा आज का वीडियो? और आप सभी ये बता दो, क्या आप इसी तरीके से सारी की सारी वीडियो चाहते हो जैसे मैं आपको अभी मैथ्स भी देने वाला हूँ, मैथ्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा, तो कम समय में आप ज़्यादा क्वेश्चन कवर कर पाओगे। अगर आपको इनको सभी की पीडीएफ चाहिए तो आपको सिर्फ और सिर्फ टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा और आपको डेली दिन भर की जितनी भी क्लासेज होती है ना भैया, सारी की सारी क्लासेज आपको मिल जाती हैं। ये हमने दूसरा पार्ट मार्च का Current Affairs किया, कवर किया हुआ। इसका जो पहला पार्ट है वो ऑलरेडी आपको टेलीग्राम पे मिल चुका है और इसका वीडियो भी आप लोग यहाँ पे यूट्यूब पे देख सकते हो। I think आप सभी को वीडियो बहुत पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो को जरूर देखिए, लाइक करिए और एक बार हो पाए तो वीडियो को शेयर जरूर करिए ताकि मैक्सिमम बच्चों तक ये वीडियो पहुंच पाए। आप किसी भी टेलीग्राम ग्रुप में ऐड हो, किसी भी व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो, किसी भी फेसबुक ग्रुप में, अगर आपको लगता है यहाँ रेलवे का बच्चा है तो सत्यम सर की वीडियो से जरूर पहुंचानी है। मिलते हैं सीधे हम लोग मैथ्स वाली क्लास में। आठ बजे आपके लिए Current Affairs, दस बजे आपके लिए मैथ्स, आपको डेढ़ बजे मिलती है स्ट्रेटेजी की क्लास, छह बजे मिलती है जनरल अवेयरनेस और रात में नौ बजे मिलता है मॉक टेस्ट। तब तक के लिए bye bye, good night, take care, thank you so much guys.